Hello everyone and welcome to educaptain. So यार My Mother at Sixty Six की आज बात करूंगा, प्रॉपर पूरी पोएम की समरी, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, Poetic Devices जितने भी है सारे आज होने वाले हैं। सो बिना समय वेस्ट के आगे बढ़ते हैं। ये वीडियो देखने के बाद भाई कुछ भी उठाने की जरूरत नहीं है, सब कुछ बहुत कायदे से समझा दूंगा। तो यार देखो, सबसे पहले इस पूरी पोएम की थीम अगर मैं बताऊं, क्योंकि थीम हमारे हाथ में होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जो लॉन्ग क्वेश्चंस हमारे फॉर्म होते हैं उसके अंदर थीम की जो लाइंस होते हैं, वो जो वर्ड्स होते हैं, जो कीवर्ड्स होते हैं, वैल्यू पॉइंट्स होते हैं, वो हमें लिखने पड़ते हैं। उससे आंसर की थोड़ी प्रेजेंटेशन आता है, थोड़ा वजन आता है। तो यार देखो, ये जो, ये जो पूरा पोएम है ना, ये पूरी पोएम जो है वो एक्चुअल में एक डर है, है ना। हमारी जो ऑथर है कमला दास, उनकी, अ, पोएम है ये। उनको डर लगता है किससे? उनकी माँ जो एज पकड़ रही है, अब उनकी माँ धीरे धीरे जो बूढ़ी होती जा रही है, उन्हें डर लग रहा है कि यार मेरी माँ अब धीरे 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 जो है वो एक दिन ऐसा आएगा कि वो मर भी जाएंगी। आओ ज़रा प्रॉपर कायदे से आप लोगों को समझाता हूँ यार। देखो, the poem is about growing old. ये पोएम जो है वो जो लोग बढ़, अ, हमारी उम्र जो है वो बढ़, बढ़ रही होती है और इसमें हमारा कोई कंट्रोल भी नहीं है। या फिर अगर आपकी मम्मा जो है वो बढ़ रही है, एक, अ, स्टेज पर ऐसा आएगा कि आपको ये रियलाइज़ होगा कि यार मेरी माँ बूढ़ी हो रही है, बट हम बिल्कुल हेल्पलेस है उस टाइम पे, कुछ कर नहीं सकते। क्या कर सकते हैं यार, वो तो नेचर है ना भाई, ये तो ऐसा ही, ऐसा ही प्रकृति ने बनाया है हमें, ठीक है। The poem is growing old, sometimes that happens to everyone, something that happens to everyone, ऐसी चीज़ जो कि सबके साथ होती है, right. It shows how young people feel when they can't control things but still hope for the best. ये पोएम हमें बताती है कि भाई जो हम यंग लोग हैं, हमारे हाथ में फिर भी कुछ नहीं है, बट स्टिल हम एक होप करते हैं बेस्ट के लिए कि यार अच्छे से अच्छा हो जाए, ठीक है। It talks about how everyone goes through different stages in life, getting older and facing whatever life gives them. ये एक्चुअल में हमें इस पोएम पूरी ये बताती है कि हमारी लाइफ की जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस हैं वो हमें फील कराती है, क्योंकि इसी पोएम के अंदर आप बचपना भी देखते हो, आप एक यंग एनर्जी भी फील करते हो, कहाँ कहाँ फील करोगे सारी बात करोगे करूँगा। और एक्चुअल में अब ये हमें बताते हैं कि जो भी हम लाइफ के अंदर फील करते हैं, जो भी स्टेजेस पे हम सारी चीज़ें फील करते हैं, वो सारी चीज़ें जो है जो लाइफ हमें देते हैं, वो सारी चीज़ें जो हम फेस करते हैं, वो सब इस पोएम के अंदर हमें बताया हुआ है, ठीक है। छोटी छोटी सी बात हो गई। अब उसके बाद समरी की बात करता हूँ। कहती है the poet is driving from her parents home to Cochin, Cochin by car with her mother. Actual में जो हमारी कमला दास होती है वो कोचिन से जा रही होती है, कहाँ अब जो, जो उनका, अ, उनके पेरेंट्स का जो घर होता है उससे कहाँ जा रही होती है, कोचिन जा रही होती है। देखो पेरेंट्स के घर से कोचिन जाते, ध्यान रखना बच्चे इसको उल्टा लिख देते हैं, वो कोचिन से घर लिख देते हैं ना भाई ये मत कर देना, एक नंबर का क्वेश्चन वगैरह आ जाता है, गट जा, अ, ग-, गलत हो जाता है। तो जब वो अपनी, अपने घर से कोचिन की तरफ जा रही होती है तो रास्ते में एक्चुअल में वो एयरपोर्ट की तरफ जाती हैं, ठीक है। <clears throat> तो अपनी उनकी माँ जो उनके साथ बैठी होती है यहीं पे, ठीक है, फ्रंट सीट पे वो ड्राइव कर रही है, उनकी माँ उनके साथ बैठी हुई है। <clears throat> देन उसके बाद Her mother was sleeping open mouthed and looked very pale. उनकी ममा जो है, अब जैसे चलते चलते यार एज पकड़ लिए अगर किसी इंसान ने, तो रास्ते में चलते चलते नींद आ ही जाती है, हमें भी आ जाती है ना। उनकी माँ ऐसे सो रही है, उनका ना मुँह ऐसे ऐसे खुला हुआ है और उनका जो फेस है बिल्कुल मुरझाया हुआ, बिल्कुल डल, जिसके अंदर कोई एनर्जी नहीं, ऐसा जो है वो दिख रहा है, बिल्कुल कलरलेस दिख रहा है। And frail like a dead body indicating that her end was near. बिल्कुल एकदम जो फेस है बिल्कुल डेड बॉडी की तरह जो दिख रहा है और वो इंडिकेट कर रहा है कि अब जो है ये धीरे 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 मृत्यु की तरफ आगे बढ़ रही हैं, ठीक है। मतलब बोलते हुए भी ऐसा दिल जो है वो कांप जाता है ना, अगर हम इसको खुद के लिए भी फील करें तो, है ना। हाँ, the poet looks at her and feels an intense pain and agony. जब वो उनकी तरफ देखते तो वो बहुत ज़्यादा एक इंटेंस पेन उन्हें फील होता है, ये बात एकदम से फील होकर वही पोएम जो अपनी पोएम के अंदर लिखती है, ठीक है, जो पोएट है वो, वो पोएम के अंदर लिखती है। She realizes that soon death will cast her mother from her. उन्हें ये रियलाइज होता है कि जल्दी ही जो मौत है वो उनकी माँ को उनसे दूर ले जाएगी, ठीक है। She tries to distract her mind by looking outside the young trees. ध्यान रखना, अब मैं जो यंग जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस आपको बता रहा हूँ वो यही, यही चीज़ फील करा रहा हूँ कि एक्चुअल में वो अब, अब जैसे वो अपनी माँ को देख रहे हैं, उनका, उनको बहुत दुख हो रहा है उनको देख के, एकदम से माइंड डिस्ट्रैक्ट करते हैं, नहीं नहीं नहीं, वो बाहर देखते किसको, जो बिल्कुल हरे भरे यंग ट्रीज है, स्प्रिंट कर रहे हैं। स्प्रिंट मतलब भाग रहे हैं। कैसे भाग रहे हैं? अब आप गाड़ी इस डायरेक्शन के अंदर चलाओगे तो पेड़ तो उल्टे डायरेक्शन के अंदर भागते हुए दिखेंगे ना आप लोगों को, तो उसको यंग ट्रीज की एनर्जी फील हो रही है, ठीक है। Which appear to be sprinting and happy children bursting of their homes in playful mood, जो कि, अ, बाहर वो देखते हैं कि जो पेड़ है वो उल्टी तरफ भाग रहे हैं और जो यंग चिल्ड्रंस है वो खेल रहे हैं, जो कि उस सिचुएशन में देखो वो अपनी माँ को देख रहे हैं, एक तरफ उसकी उनकी माँ बूढ़ी है और वहाँ पे यंग ट्रीज भाग रहे हैं, यंग चिल्ड्रन जो है वो खेल रहे हैं, तो ये दोनों सिचुएशन के अंदर कंट्रास्ट आ रहा है कि नहीं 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 मुझे ये, मुझे ये सब नहीं सोचना, मुझे सोचना है। वो होता है ना कि भाई नहीं नहीं भाई मेरे गंदे ख्यालात मेरे दिमाग में आने नहीं चाहिए, वो वाली बात हो गई, ठीक है। The setting now changes to the airport. अब क्या है, वो एयरपोर्ट पहुँच जाती है। In the second part of the poem, second part of the poem के अंदर at the security check at the airport the poet looks again at her mother face which is pale. जब सिक्योरिटी चेक पे, जैसे सिक्योरिटी चेक हो रही है, वो अपनी माँ को ऐसे वापस से ऐसे करके देखती है, तो उसकी माँ फिर से बहुत ही मुरझाई हुई जो है वो दिख रही है, ठीक है। कोल्ड लाइक विंटर्स मून, ये बात ध्यान रखना, बिल्कुल एक ठंड का जो, अ, चाँद होता है ना, ठंड का चाँद कैसा होता है, वो धीरे से वो निकलता भी नहीं है, वो उस चाँद के अंदर कोई चांदनी भी नहीं है, है ना। तो वही वैसा वैसा है, ठीक है। एक वो कहावत सुने वो, अ, कि चाँद आया है चांदनी लेकर, अब तुम भी आ जाओ अपनी रोशनी लेकर, रहा ना चाँद तो क्या होगा, आ, मेरी ज़िंदगी का तुम्हारे बिना क्या होगा, ठीक है। तो एक्चुअल में देखो ये, ये जो कहावत है चाँद को लेके जो निकलती है ना, वो एक्चुअल में चाँद की चांदनी से होती है। अब उनकी माँ के फेस पे वो चांदनी ही नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, the poet feels a familiar ache because it was her childhood fear too. ये उसको जो है एक फील किया हुआ ऐसा फेमिलियर सा एक दुख दिख रहा है, क्योंकि ये उसका बचपन का डर था हमेशा से। बचपन का क्या डर था कि यार उसकी माँ एक दिन उससे दूर चली जाएगी, ठीक है। The fear was separation from her mother. उसका, डर क्या था कि उसकी माँ उससे एक दिन अलग हो जाएगी, ठीक है। The poet was always had very intimate and close relationship with her mother. उस जो पोएट हमारी कमला दास है, उनके उनकी माँ से बहुत ही क्लोज रिलेशनशिप, क्लोज रिलेशन रहा है। She had always felt fear of being separated from her mother. हमेशा से उनके मन के अंदर डर रहा था अपनी माँ से दूर होने का, which is familiar in the last part of the poem, ठीक है। The poet reassures her mother with a smile that they will meet again. Last के अंदर ना इन्होंने तीन स्माइल का जिक्र किया, and I smile, smile and smile, ठीक है। ये तीन स्माइल का जिक्र किया है, तो एक्चुअल में वो अपनी माँ को स्माइल से जो है वो, अ, जिक-, बताते हैं कि नहीं माँ सारी चीज़ें ठीक है और हम मिलेंगे वापस, ठीक है। तो ये हमारी पूरी पोअम है, कुछ बोलती नहीं है, वो स्माइल से ही बताती है, ठीक है। अब एक एक करके मैं क्वेश्चंस लूंगा, आपको बिल्कुल तृप्त हो जाएगी ये पोयम। देखो भाई कैसे। What kind of pain does Kamala Das feel in My Mother at Sixty Six? किस तरीके का पेन जो है वो कमला दास फील करती है? बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। In My Mother at Sixty Six, Kamala Das talks about the kind of sadness that not about physical pain. ये कोई, ये सैडनेस की बात करती है, कोई फिजिकल पेन की बात नहीं करती कि किसी ने यहाँ पे जो है मार दिया, आई, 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 मम्मी, वो वाला दर्द नहीं है, ठीक है। ये अंदर से जो दुख फील होता है ना, ये वो वाला पेन है। It is more like a heavy feeling inside. यार मैं, मैं एक्चुअल में इस पेन, अ, क्या बोलूँ, मतलब मैं ना, मैंने कभी बचपन से किसी इंसान को दूर जाते हुए जो फेल, वो जो पेन है ना, मेरे से बोला भी नहीं जा रहा, लिटरली मैंने कभी फील नहीं किया था। बट जिस दिन मैंने वो फील किया ना, I recently actually, uh, lost my grandfather, right. तो जिस दिन मैंने वो पेन फील किया ना, ये बहुत गंदा दुख है यार। कोई इंसान जिसके साथ आपने मतलब <clears throat> पूरी ज़िंदगी निकाली हो, वो <clears throat> एकदम से वो जब जाता है ना, तो वो पेन जो है ना, वो बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है। तो <clears throat> यस, एक बार देखते हैं ज़रा। <clears throat> The poem shows how the poet feels when she sees her 66 year old mom. Uh, जो पोअम है वो एक्चुअल में बताती है कि कैसे एक पोएट जो है वो फील करती है जब उसकी छियासठ साल की मम्मा जो है उनको वो जब देखती है, ठीक है। Who looks old and fragile, जो कि बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी और बहुत ज़्यादा एकदम फ्रेजाइल, डल दिख रही है एकदम, right. This makes her think about time, uh, this makes her think about time passing and the fact that her mom won't be around forever. ये एक्चुअल में उन्हें एक फैक्ट रियलाइज होता है उस टाइम पे तुरंत कि टाइम जो है वो निकलता जा रहा है और there will be a moment जब उनकी माँ उनके साथ नहीं होगी, ठीक है। It is also about how the child now has to take care of her parent. ये एक्चुअल में उन्हें फील कराता है कि जो एक बच्चे को जो है अपने माँ बाप की कैसे केयर करनी चाहिए। The poet describes this feelings by painting a picture of her mom getting older and way of knowing they will be separated someday, ठीक है। तो वो अपनी, अ, जो है एक पिक्चर बनाते हैं, हालांकि पोएम के अंदर इसका कोई जिक्र नहीं है, अ, बट पोएम के अंदर लिखा नहीं है, बट पोएम के साथ में जो तुम पिक्चर्स देखोगे वो एक्चुअल में पोएम लिखते वक्त जो है वो पोएट ने जो है वो पिक्चर बनाई हुई है। अगर आप एनसीईआरटी उठा के देखोगे तो वहाँ पे उसकी माँ की और कोचिन की वो लिखी हुई है जब उन्होंने वो पोएम लिखी थी। तो वो ये इतना डेप्थ के अंदर आंसर आपको कोई बताएगा नहीं, कोई लिखवाएगा भी नहीं। लिखो, ये सारी चीज़ें जब लिखोगे तो एग्जामिनर पे वजन आएगा, लोड आएगा कि यार क्या क्या आंसर लिखा है, ठीक है। चलो आगे देखो।
Having looked at her mother, having looked at her mother, ये दो बार मदर आ गया क्या? Why does Kamala Das look at young children, ठीक है, एक बार ही मदर आना चाहिए था कि जब वो अपनी uh, माता की तरफ देखती हैं तो कमला दास जो है एकदम से यंग चिल्ड्रन को क्यों देखने लगती हैं। Kamala Das look at young children after gazing at her ageing mother. जो कमला दास जो एकदम से यंग चिल्ड्रन को देखने लगते हैं अपनी uh, माँ को देखने के बाद, it's like she is taking a moment to think about life circle. वो एक, वो ये, ये दर्शाता है कि वो एक मोमेंट के लिए, जो एक क्षण के लिए जो है वो उस लाइफ के चक्र को जो है वो फील करती है कि यार लाइफ का क्या चक्र है, यहाँ पे बच्चे खेल रहे हैं, यहाँ मेरी माँ बूढ़ी हो रही है, और ये जो सर्कल है ना यहाँ से लेके यहाँ तक का है ना, तो ये एक्चुअल में पूरा सर्कल वो फील करती है। By watching the kids she might be considering the contrast between the start of the life and its eventual end. वो ये जो है जो लाइफ स्टार्ट होती है वो कितनी खूबसूरत होती है, और जब लाइफ एंड हो रही होती है वो कितनी दर्दनाक होती है, इन दोनों के बीच का जो कंट्रास्ट है वो फील करती है उस मोमेंट पर, राइट। देन उसके बाद क्या कहते हैं, it is way for her reflect how time pass and how life goes through different stages. ये एक्चुअल में दर्शाता है कि टाइम कितनी जल्दी जो है वो नि-, अ, निकल जाता है और लाइफ जो है कैसे डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस से जो है वो होती हुई चलती है, from beginning to a child to growing old, बचपन से लेके जो हम बड़े होते हैं उस तक। This shift lets her explore deeper ideas about life, morality and how generations all are connected. ठीक है, ये एक्चुअल में उन्हें बड़ा डीप, अ, थॉट देती है लाइफ के बारे में, मोरालिटी के बारे में, और कैसे जनरेशंस आपस में कनेक्टेड है। ठीक है, बात है समझ में। देन उसके बाद <clears throat> तीसरा देखते हैं, why does Kamala Das compare her mother to a pale winter moon. उनकी जो, अ, कमला दास जो अपनी माँ को कैसे वो जो एक, अ, पेल विंटर मून का मतलब हो गया कि एक ऐसा मून जिसके अंदर चांदनी ही नहीं है, ठीक है, क्यों कंपेयर करती हैं? Kamala Das compares her mom to a pale winter's moon in her poem because she wants to show that her mom looks a bit weak and not lively as before. ठीक है, देखो अगर गर्मियों के टाइम पे चाँद आता है वो प्रॉपर पूरी चांदनी के साथ आता है, लेकिन सर्दी में चाँद जो है वो बादलों के पीछे छुपा होता है, क्लाउडी क्लाउडी सा होता है। तो एक्चुअल में वो ये कंपेयर, कंपैरिजन करके वो ये दिखाती है कि मेरी माँ के फेस पे जो चांदनी पहले की तरह थी ना, वो अब वैसी नहीं है। ठीक है, बात है समझ में। It is like saying her mom it is not as bright and energetic. ठीक है, वो यही बताना चाहते हैं कि उनकी माँ जो है वो पहले की तरह, अ, ब्राइट और पहले की तरह एनर्जेटिक नहीं रही है। ठीक है, by using this comparison the poet is trying to express her mom's beauty. अ, ये कंपैरिजन करके जो पोएट है वो अपनी माँ की ब्यूटी को कंपेयर कर रही है, is not as strong as is use to be. वो ये दिखाना चाहते हैं कि उनकी ब्यूटी जो है वो पहले की तरह नहीं, नहीं है, अब जित-, जो हो गई है वो पहले की तरह नहीं है। ठीक है, it helps to paint a picture of her mom becoming delicate and less vibrant as she, as she gets older. वो ये बता रहे हैं कि अब जो है उनकी मम्मी जो है उतनी डेलिकेट नहीं है, उनकी जो फेस के ऊपर जो चमक, जो वाइब्रेशन जो है वो थोड़ी सी कम हो गई, पहले की तरह नहीं रही है। The comparison is way of quite talking about the changes that comes with ageing. ये कंपैरिजन जो है वो बता रहा है कि कैसे एजिंग के साथ जो है हमारे बॉडी के अंदर, हमारे फेसेस के ऊपर जो है वो चेंजेस आते हैं, ठीक है। Next, smile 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 signifies. देखो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, तीन स्माइल जो है वो क्या दर्शाते हैं, ध्यान रखना। देखो यार, in the poem My Mother Sixty Six the repetition of the word means a couple of things like, देखो दो तीन तरीके की चीज़ें बताता है ये। It shows that even though her mom is getting older and facing challenges, she tries to stay positive by smiling, ठीक है। पहला स्माइल जो है वो ये बताती हैं कि भाई ठीक है, अपनी माँ को ये भरोसा देते हैं कि माँ ठीक है मुझे पता है, देखो बोल तो सकती नहीं डायरेक्ट ताकि उसकी माँ को दुख ना हो, वो ये स्माइल दे के भरोसा देती है, दिखाना चाहते हैं, लिख रही हूँ उसके अंदर कि मैं अपनी माँ को भरोसा दे रही हूँ कि ठीक है भले ही आप जो है वो ओल्ड हो रहे हो बट तुम हमेशा से पॉजिटिव रहना, ठीक है। पहला स्माइल ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद जो दूसरा स्माइल है वो दूसरा स्माइल क्या कह रहा है भाई, दूसरा स्माइल कह रहा है the repetition of a smile is also shown how poet is dealing with the sad feeling about her mom getting old, ठीक है। दूसरा स्माइल ये दिखा रहा है कि जो हमारी पोएट है वो कैसे जो सैड फीलिंग है उसके साथ जो है वो कोप अप कर रही है, ठीक है, उन अपनी एक्सप्रेस नहीं कर रही वो सैड फीलिंग्स अपनी माँ को, ठीक है। तीसरा जो स्माइल है वो ये बता रहा है it is like finding comfort in those moment when her mom smiles, ठीक है, even though there is a understanding that ageing can be tough, it is a way of highlighting the mix of happy and sad emotions with growing older, ठीक है। एक सेकंड, इसके अंदर जो है एक बात नहीं लिखी होगी, कंफर्ट लिख दिया है, ठीक है। इसके अंदर एक बात, एक स्माइल का और लिख देना आप, जिक्र और कर देना कि भाई वो तीसरा स्माइल जो है वो ये बताना चाहता है कि दे विल मीट अगेन, ठीक है, दे विल मीट अगेन। वो अपनी माँ को एश्योरेंस देती है स्माइल करके कि yes they will meet again. तो पहला जो स्माइल है वो अपनी माँ को ये बताना चाहती है कि माँ सारी चीज़ें ठीक है, ओके रहो। दूसरा स्माइल करके वो जो उनके अंदर के मन की फीलिंग्स है सैड वाली, उनको दबाना चाहते हैं, उनको नहीं दर्शाना चाहती। और तीसरा स्माइल जो अपनी माँ को ये कहना चाहते हैं कि भाई माता जी अपन फिर से मिलेंगे, ठीक है। तो आई गेस यही है। तो इस पोअम का जो है प्रॉपर पूरा निचोड़ मैंने आप लोगों को दे दिया। अब बात रही इसके Poetic Devices की, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर एक पीडीएफ डलवा रहा हूँ जिसके अंदर कायदे से सारे Poetic Devices लगे हुए हैं, वो जाके कर लो। क्वेश्चंस के अंदर जो है वो Poetic Devices वगैरह यूज़ हो रखे हैं, भरपूर प्रैक्टिस करो और आपको कुछ भी उठाने की ज़रूरत नहीं है। आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी। ऐसी ही बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियोस मैं हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। मिलता है सिक्स नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.